हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है CivilPlusIT Techno। दोस्तों आज के चैनल में हम बात करेंगे कैलकुलेशन ऑफ मटेरियल। दोस्तों आज मैं आपको M20 की ग्रेड के बारे में बताऊंगा कि उसका कैलकुलेशन आप कैसे कर सकते हैं, कैसे आप उसकी सैंड, सीमेंट और aggregate की क्वांटिटी निकाल सकते हैं। तो दोस्तों चलो शुरू करते हैं। दोस्तों मैं आज यहाँ पे आपके लिए M20 grade का जो कंक्रीट है उसका यहाँ पे निकालने वाला हूँ मटेरियल की डिटेल्स। ठीक है दोस्तों, तो जैसे कि आप जानते हैं M20 में जो हमारा M है वो स्टैंड करता है मिक्स के लिए। उसके अलावा जो हमारे पास जो 20 है, जो 20 है वो उसमें हमारी जो characteristics compressive strength है जिसकी वैल्यू जो है हमारे पास 20 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि M20 में जो हमारा जो रेशियो है वो होता है वन, वन पॉइंट फाइव और थ्री। ठीक है दोस्तों, इसमें जो हमारा वन है वो सीमेंट है और जो हमारा वन पॉइंट फाइव है वो सैंड है और जो थ्री है वो हमारा aggregate की क्वांटिटी होगी। तो दोस्तों इस वीडियो में हम निकालेंगे वन क्यूबिक मीटर की क्वांटिटी। ठीक है दोस्तों, तो इसमें जो हम सबसे पहले करते हैं let's find out the volume of material calculation of one cubic metre. ठीक है दोस्तों, एज we know, जैसे कि हम जानते हैं जो Dry volume है वो इक्वल टू होता है Wet volume के। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जो हमने वन क्यूबिक मीटर कंसिडर किया ये Wet volume है, इसको हमें Dry volume में कन्वर्ट करना है। तो Dry volume में कन्वर्ट करने का जो फार्मूला दोस्तों वो हमारे पास यहाँ पे है wet volume into one point five four over one point five seven time of wet volume of concrete. ठीक है दोस्तों, तो हम यहाँ पे जो हमारा Wet volume है इसको हम 1.54 से या 1.57 से मल्टीप्लाई करेंगे, जिससे कि हमारा जो Wet volume है वो Dry volume में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो so sum of the M twenty ratio, तो M20 का जो रेशियो है हमारे पास वो हमारे पास आएगा one plus one point five plus three जो कि इक्वल होगा फाइव पॉइंट फाइव के। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में हमें यहाँ पे कन्वर्ट करना है one cubic metre wet concrete को dry one cubic metre concrete में। ठीक है दोस्तों, तो जैसे कि मैंने आपको फार्मूला बता दिया, फार्मूला हमारे पास ये था Wet volume को Dry volume में कन्वर्ट करने के लिए। ठीक है दोस्तों, तो आप यहाँ देख पा रहे हैं कि Dry volume को हमने कन्वर्ट किया है one cubic metre equal to wet volume into one point five seven हमने यहाँ पे वैल्यू ली है। दोस्तों जो हमारा वॉल्यूम Wet volume कन्वर्ट होकर जो Dry volume आएगा उसकी वैल्यू जो होगी वो हमारे पास ये होगी 1.57 हमारा जो क्यूबिक मीटर इसका यूनिट है, ये दोस्तों हमारा Dry volume आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों हमें निकालना है let's find out the volume of cement. तो दोस्तों हमें यहाँ पे सीमेंट की वॉल्यूम निकालना है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, हमें सीमेंट ऑफ वॉल्यूम निकालने के लिए दोस्तों जो ये यहाँ पे वन मेंशन है ये हमारा है सीमेंट की वैल्यू। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं मैंने यहाँ पे लिख रखा था कि जो यहाँ पे जो हमारा M20 में मेंशन किया जो वन की वैल्यू है वो हमारी सीमेंट की वैल्यू है। ठीक है दोस्तों, तो वही मैंने यहाँ पे किया है।
ठीक है दोस्तों, तो ये हमारे पास वैल्यू है वन। तो जो दोस्तों नीचे दिया हुआ ये हमारा सम है, जो हमने टोटल सम निकाला है यहाँ पे। ठीक है दोस्तों, रेशियो हमारा एम ट्वेंटी का जो रेशियो का जो सम है वो ये था हमारे पास फाइव पॉइंट फाइव। तो हमने उससे मल्टीप्लाई किया सीमेंट की वैल्यू को, सीमेंट की वैल्यू वन थी और यहाँ पे टोटल वैल्यू ये थी, तो इसको मल्टीप्लाई करके हमने किया है वन पॉइंट फाइव सेवन से मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास वैल्यू ये आती है। दोस्तों ये हमारी क्यूबिक मीटर में, आपको हमेशा यूनिट ध्यान रखने कि आपको क्यूबिक मीटर में। दोस्तों सीमेंट को जो भी हम मापते हैं वो हमेशा केजी में होता है, इसको क्यूबिक मीटर में निकालने का कोई फ़ायदा नहीं है। क्यूबिक मीटर में निकालने के बाद दोस्तों हमें इसे केजी में कन्वर्ट करना है। तो दोस्तों केजी में कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास अलग से एक फार्मूला है, हमें इसको फोर्टीन फोर्टी से मल्टीप्लाई करना पड़ता है। दोस्तों यहाँ पे जो फोर्टीन फोर्टी है वो एक डेंसिटी है आ, सीमेंट की। ठीक है दोस्तों, ये सीमेंट की डेंसिटी है। तो इसको जब हम इससे मल्टीप्लाई करते हैं हमारे पास जो वैल्यू निकली थी सीमेंट की, ये था हमारे पास वॉल्यूम। ठीक है दोस्तों, वॉल्यूम क्यूबिक मीटर में होता है, आपको ध्यान आपको पता ही होगा। तो जब हम इसका सीमेंट के वॉल्यूम को इसको मल्टीप्लाई करते हैं केजी में कन्वर्ट करने के लिए, ठीक है दोस्तों, आप यहाँ देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने लिखा volume of cement in KG. तो दोस्तों हमने यहाँ पे जो हमारा वॉल्यूम निकला था जो कि क्यूबिक मीटर में था उसे हमने मल्टीप्लाई करना है वन थाउजेंड फोर हंड्रेड फोर्टी से। तो उसके बाद मल्टीप्लाई करने के बाद दोस्तों हमारे पास फोर हंड्रेड इलेवन के जी यहाँ पे जो है सीमेंट की वैल्यू आती है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों हम इसका जो let find out the numbers of cement bags. तो दोस्तों हमें यहाँ पे सीमेंट को बैग में कन्वर्ट करना है। जैसे कि आप जानते हैं जो मार्केट में हमें जो सीमेंट की बोरी मिलती है या सीमेंट का जो बैग मिलता है वो फिफ्टी के जी का होता है। तो हमें हमारे पास जो फोर हंड्रेड इलेवन के जी था इसको हमने क्या करना है, डिवाइड करना है फिफ्टी से। फिफ्टी से डिवाइड करने के बाद दोस्तों हमारे पास जो नंबर ऑफ बैग आएंगे वो आएंगे यहाँ पर एट। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैं यहाँ पे मेंशन किया fifty K G equal to one bag of cement. दोस्तों उसके बाद हमें क्या करना है, हमें निकालना है यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ सैंड। ठीक है दोस्तों, वॉल्यूम ऑफ सैंड निकालने के लिए हम सेम फार्मूला लगाएंगे। देखिए यहाँ पे लिखा हमने वॉल्यूम ऑफ सैंड निकालने के लिए हमें यहाँ पे जो सैंड की वॉल्यूम है जो हमारे रेशियो में जो हमने यहाँ पे की है दोस्तों, देखिए वन पॉइंट फाइव जो है हमारे पास ये जो है सैंड की वैल्यू है। ठीक है दोस्तों, तो ये हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमारे सैंड की वैल्यू है उसको हम डिवाइड करेंगे total value of M twenty ratio है और उसको मल्टीप्लाई करेंगे वन पॉइंट फाइव सेवन से। तो दोस्तों हमारा मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास ये वैल्यू आती है। दोस्तों सैंड का जो हम मेजरमेंट करते हैं जो यूनिट है हमारे आते हैं वो ये आते हैं क्यूबिक मीटर में, तो इसको आपने क्यूबिक मीटर में ही रखना है, इसे हमें ऐसे रहने देना। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हमें क्या करना है, हमें निकालना है volume of aggregates. Volume of aggregate निकालने के लिए हम सेम फार्मूला लगाएंगे। इसमें क्या करेंगे, हम वॉल्यूम ऑफ aggregate को जो हमारे पास वो aggregate की जो वैल्यू है दोस्तों वो है हमारे पास यहाँ पे तीन, और जो हमारे पास टोटल सम ऑफ रेशियो है वो हमारे पास फाइव पॉइंट फाइव है। जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे aggregate की जो वैल्यू है वो है तीन है। ठीक है दोस्तों, ये रही।
उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, उसके बाद हमने थ्री पॉइंट थ्री को डिवाइड करके फाइव पॉइंट फाइव से डिवाइड करना है, उसके बाद मल्टीप्लाई करना है वन पॉइंट फाइव सेवन से, तो उसकी वैल्यू जो आती है दोस्तों ये आ जाती है हमारे पास zero point eight five six cubic metre. ठीक है दोस्तों, और दोस्तों इसके अलावा मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ ये जो डेंसिटी है वो हमारी फोर्टीन फोर्टी कैसे आई, इसको मल्टीप्लाई कैसे किया हमने। तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि जो डेंसिटी है इसका यूनिट देखिए यहाँ पे केजी पर क्यूबिक मीटर है, और जो हमारे पास जो वॉल्यूम निकला था वो हमारे पास ये था। तो दोस्तों मैं आपको करके दिखाता हूँ यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट टू एट फाइव को हम जब मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि दोस्तों इसके क्यूबिक मीटर है और फोर्टीन फोर्टी का जो यूनिट है वो केजी पर क्यूबिक मीटर है। ठीक है दोस्तों, तो जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा क्या होगा, ये two point eight five metre cube हमारा ऊपर रहेगा, उसके अलावा हमारे पास फोर्टीन फोर्टी के जी हमारा ऊपर रहेगा, लेकिन ये जो हमारा पर में है तो दोस्तों ये होगा, ये हमारे ये आ जाएगा नीचे मीटर क्यूब। दोस्तों यहाँ से मीटर क्यूब से मीटर क्यूब कैंसिल हो जाएगा, उसके बाद जो हमारे पास वैल्यू बचेगी वो जो जो बचेगा वो बचेगा हमारे पास के जी। दोस्तों जब हम ज़ीरो पॉइंट टू एट फाइव से मल्टीप्लाई करके हमारा फोर्टीन फोर्टी को मल्टीप्लाई करने के बाद जो हमारे पास यूनिट बचेगा वो हमारे पास बचेगा के जी। तो हमारे पास ये फोर इलेवन यूनिट है के जी, मीटर से मीटर कैंसिल हो गया तो इसके बाद यहाँ बचेगा के जी। ठीक है दोस्तों, तो आप दोस्तों आप यहाँ पे कंफ्यूज मत होना कि आपका यहाँ पे केजी कैसे आया था, क्योंकि आपका पहले यूनिट जो था वो वॉल्यूम में था और उसके बाद में मीटर में से मीटर क्यूब मीटर क्यूब से कन्वर्ट होकर केजी में कैसे हो गया। तो मैंने आपको यहाँ पे पूरी प्रोसेस दिखा दी कि आप कैसे यहाँ से इसको कन्वर्ट करते हैं। ठीक है दोस्तों, होपफुली आपको यहाँ पे पता चल गया होगा कि आप मटेरियल का कैसे कैलकुलेशन कर सकते हैं, आप यहाँ पे cement sand और aggregates की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं। तो दोस्तों चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। और मेरे आने वाले यूट्यूब वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि जो भी मैं अपडेट डालूँगा यहाँ पे आपको सबसे पहले मिले। और ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you.